Hi guys, Upaman Bhattacharya और इस वीडियो में हम बात करेंगे 2nd Lord जब बाकी बारह houses में खुद के हाउस में भी अगर बैठ जाए तो क्या रिजल्ट्स देता है, ठीक है। तो सेकंड हाउस जो हमारा ये होता है, ये हमारा सेकंड हाउस है, ठीक है। तो आपको लगन चार्ट उठाना है, आपको देखना है कि सेकंड हाउस में कौन सी राशि बैठी हुई है, ठीक है। कोई भी नंबर हो सकता है टू थ्री फोर फाइव सिक्स। इस पोजीशन में नॉर्थ इंडियन स्टाइल चार्ट में कौन सा नंबर लिखा हुआ है तो उस राशि का स्वामी, ठीक है। तो सपोज़ यहाँ चार नंबर लिखा हो यहाँ पे, तो चार नंबर अगर लिखा होगा इस पोजीशन में, अगर चार नंबर सेकंड हाउस में लिखा है तो इसका मतलब चंद्रमा को देखना है कहाँ पे बैठा है, कौन से हाउस में जाके बैठा है। अगर मकर राशि में बैठा है तो टेंथ हाउस में बैठ गया सेकेंड, ठीक है। तो इस प्रकार करके हमें देखना है। तो सेकेंड हाउस जो होता है हमारा, तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं बोलूँगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर नए हो, और बेल आइकॉन को ज़रूर दबाना जिससे जब भी मैं नई वीडियो डालूँ आपको मिल जाए। और लाइक ज़रूर कर देना वीडियो देख के और शेयर कर देना, ठीक है। तो बढ़ते हैं आगे। सेकंड हाउस जो है वो हमारे इमीडिएट फैमिली को बताता है, जो हमारी फैमिली है जहाँ पे हम रह रहे हैं, घर वाल, हमारे घर वालों को बताता है, ठीक है। हमारे रिसोर्सेज को बताता है। राइट आई से रिलेटेड होता है हमारा सेकंड हाउस, ठीक है। आ, जो हम खाना खाते हैं उससे रिलेटेड होता है। फूड इनटेक को बताता है कि हम कौन सा, किस प्रकार का the quality of food we no eat, वो भी बताता है। एक्यूमुलेटेड वेल्थ बताता है, सेविंग्स क्या है, हमारे बैंक बैलेंस क्या है, उससे वो हम सेकंड हाउस से देख सकते हैं। स्पीच, uh, हमारे स्पीच क्वालिटी क्या है, वॉइस की, वॉइस का टेक्सचर क्या है, वो हम सेकंड हाउस से देख सकते हैं। हमारे वैल्यूज़ क्या हैं, फैमिली वैल्यूज़ जो हैं वो क्या है, वो देख सकते हैं। जिसको हम कहते हैं कि हम कितने संस्कार का हैं, संस्कार को मानते हैं कि नहीं, कि किस प्रकार की अपब्रिंगिंग हुई है, ठीक है, वो हम सेकंड हाउस से देख सकते हैं। वोकल कॉर्ड्स को देख सकते हैं, किसी प्रकार के एक्सप्रेशन, वोकल एक्सप्रेशन को हम देख सकते हैं सेकंड हाउस से। और मैरिज की लॉन्जेविटी, क्योंकि सेवेंथ से, एक सेकेंड, सेवेंथ से ये हो जा रहा है आपका एट्थ हाउस। अगर हम सेवेंथ हाउस से काउंट करें तो एट्थ हाउस हो जा रहा है, तो इसका मतलब लॉन्जेविटी भी देखेंगे हम इससे, ठीक है। और सेल्फ एफर्ट से क्या गेन्स होंगे और क्या हम रिसोर्सेज रखते हैं, फैमिली रिसोर्सेज, ठीक है। अब बात करते हैं कि सिंपल लैंग्वेज में देखेंगे कि सेकंड हाउस का लॉर्ड कहाँ पे बैठ रहा है और हर हाउस में क्या रिजल्ट देगा। तो फर्स्ट हाउस में अगर बैठ जाए तो फर्स्ट हाउस क्या है, अगर सपोज फर्स्ट हाउस में बैठ गया, ठीक है, यहाँ पे बैठ गया, तो फर्स्ट हाउस हमारा क्या है, हमारा सेल्फ है, बॉडी है, ठीक है, हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफ है, सबसे इंपॉर्टेंट हाउस है लाइफ का। अगर इसमें दम नहीं है तो फिर बाकी चार्ट का कोई मतलब नहीं है। तो अपने से बारहवां गया है ये, ठीक है, सेकंड हाउस का लॉर्ड। तो हम देखते हैं कि ये बंदा अपने पे खर्च करना पसंद करेगा फैमिली रिसोर्सेज को, ठीक है। अगर ये बहुत नेगेटिवली काम करे तो बहुत ज़्यादा खर्च हो सकता है हेल्थ पे, ठीक है। फैमिली वेल्थ इसके हेल्थ पे खर्चा हो सकता है। सेल्फ एफर्ट से कमा लेगा अपना जो भी है वेल्थ है, वेल्थ खुद के एफर्ट से, क्योंकि फर्स्ट हाउस बताता है आप खुद को, तो फर्स्ट हाउस से ये वेल्थ जनरेट कर सकता है, अपने रिसोर्सेज को बना के रख सकता है, फैमिली को बना के रख सकता है। आ, लेकिन इस पे फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी बहुत आएगी, क्योंकि सेकंड हाउस फैमिली का है और वो इनके पास आ रहा है, तो फैमिली अटैच भी होगी इनके साथ और फैमिली इनके ऊपर मतलब काफ़ी डिपेंडेंट भी होगी, ठीक है। अब ये ये जैसे एक्सपेंडिचर बढ़ा देगा, मैंने बोला है, वेल्थ और प्रॉस्पेरिटी के लिए अच्छा है, ये अच्छा पोजीशन है, ठीक है। और आ, देखा गया है कि ये काफ़ी क्रिएटिव भी होते हैं। और इसको हम कैसे देख सकते हैं कि Taurus is the actual second sign, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं कि वीनस अगर फर्स्ट हाउस में बैठ जाए तो कैसे बनता है, तो ये अट्रैक्टिव भी बना देता है काफ़ी आपको। आप अपनी तरफ वेल्थ और पावर को खींच सकते हैं काफ़ी आसानी से, ठीक है। बट थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है अपने चरित्र का, थोड़ा लस्ट फुल टेंडेंसीज भी यहाँ पे आ सकती है, ठीक है। अब बढ़ते हैं सेकेंड लॉर्ड, अगर यहीं पे बैठ जाए, सेकंड हाउस में ही बैठ जाए, अच्छा पोजीशन है, अपने घर में ही बैठा है, अपने घर में तो हर कोई खुश होता है, ठीक है। तो कंफर्टेबल पोजीशन होगी सेकंड लॉर्ड की, अनटिल एंड अनलेस यहाँ पे कोई मैलेफिक्स, यहाँ पे कोई मैलेफिक्स या दृष्टि कोई मैलेफिक नहीं डाल रहा हो तो, ठीक है, then the story will be different. But क्योंकि सेकंड हाउस में बैठा है तो ये वेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा है, फैमिली काफ़ी स्ट्रांग होगी, संस्कार आपके काफ़ी अच्छे होंगे, रिसोर्सेज आपके काफ़ी ज़्यादा होगी, फैमिली रिसोर्सेज अच्छी खासी फैमिली से आप बिलोंग करते होगे, आप बोलचाल में आपका वॉइस वॉइस क्वालिटी बहुत इंप्रेसिव होगा, ठीक है। आप फैमिली से काफ़ी आपको सपोर्ट मिलेगा, काफ़ी सपोर्टिव फैमिली मिल जाती है, ठीक है। आप इस वजह से थोड़ा सॉफ्ट स्पोकन भी होते हो, अच्छी तरह से बात करते हो। लॉन्जिविटी को भी ये काफ़ी हेल्प करता है, क्योंकि ये सस्टेनेंस का हाउस है आपके फर्स्ट हाउस का, ठीक है। तो लॉन्जिविटी में भी ये काफ़ी हेल्प करेगा। ओवरऑल ये बहुत अच्छा पोजीशन है। अनटिल एंड अनलेस अगर यहाँ पे कुछ नेगेटिव इन्फ्लुएंस आ जाता है तो फिर इन सब चीज़ों को लेके भी थोड़े से इश्यूज़ आएंगे, एजुकेशन लेके इश्यूज़ आ सकते हैं, संस्कार आपके थोड़े से डामाडोल हो सकते हैं, स्पीच रिलेटेड इश्यूज़ आपको आ सकती हैं, ठीक है, विद द सेकंड हाउस, अगर यहाँ पे सेकंड में बैठा है लेकिन एफ्लिक्शन में है तो तो हम ये सब देख सकते हैं अगर second house lord second house में है। अब सेकंड हाउस लॉर्ड यहाँ से बैठ के अगर जनरली सेवेंथ हाउस पर दृष्टि डालेगा अपने से, एट्थ पे दृष्टि डाल रहा है तो एक इनहेरिटेंस भी अच्छा खासा आपको मिल सकता है फैमिली वेल्थ के थ्रू, ठीक है। तो अब चलते हैं सेकंड लॉर्ड अगर थर्ड हाउस में आ जाए, ठीक है। अब सेकंड हाउस, थर्ड हाउस में अगर आ, आ गया तो थर्ड हाउस क्या है, हमारे स्किल्स का है, थर्ड हाउस हमारे एफर्ट्स का है, थर्ड हाउस हमारे कम्युनिकेशन का है, शॉर्ट ट्रैवल्स का है, थर्ड हाउस मीडिया है, राइटिंग है, थर्ड हाउस सोशल नेटवर्किंग भी काइंड ऑफ बोल सकते हो इसको, ठीक है। क्योंकि ये हम यहाँ पे क्या बना देता है, अगर सेकंड लॉर्ड थर्ड हाउस में चला जाता है तो फैमिली के साथ अच्छा ही बॉन्डिंग बनाता है, ठीक है, स्ट्रॉन्ग और हो जाता है क्योंकि सेकंड से सेकंड में आ गया है ये भावत भवम, तो सेकंड लॉर्ड खुद से सेकंड में आ रहा है, तो भावत भवम के हिसाब से अच्छा पोजीशन है। नेबर्स के साथ ही नेबर्स को भी दिखाता है थर्ड हाउस, सॉरी एक सेकेंड, ओ कहाँ गया, हम्म नेबर्स को भी ये दिखाता है, ठीक है, नेबर्स को ये दिखाता है, तो नेबर्स के साथ भी अच्छा रिलेशनशिप आपके हो सकते हो, family kind of tie ups हो सकते हैं आपके नेबर्स के साथ। आ, यहाँ पे आपको किसी भी प्रकार के आर्टिस्टिक फील्ड्स में आप काफ़ी अच्छा कर सकते हो, आप राइटिंग फील्ड्स में अच्छा कर सकते हो, उससे धन कमा सकते हो, सेकंड हाउस धन का भी है, ठीक है, तो धन की प्राप्ति हो सकती है थ्रू राइटिंग, थ्रू म्यूज़िक हो गया, या किसी भी आर्ट फील्ड से, ड्रामेटिक आर्ट फील्ड से आपको हो सकता है। आपको रिसोर्सेज बढ़ाने में आपके जो ब्रदर्स हैं, जो आई मीन यंगर सिबलिंग्स हैं, वो काफ़ी हेल्प कर सकते हैं आपको, ठीक है। मार्केटिंग, अगर किसी मार्केटिंग फील्ड में हो तो आप काफ़ी अच्छा कर सकते हो, आपकी प्रेजेंटेशन स्किल्स भी काफ़ी अच्छी होगी, एंटरप्रेन्योर आप काफ़ी अच्छा बन सकते हो, और अगर बहुत स्ट्रांग हो गया तो बहुत सारे यंगर सिबलिंग्स आपको मिल सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो अच्छा, ये भी अच्छा पोजीशन हो गया है। और मैलेफिक हो, होगा तो फिर वही है, फिर कम्युनिकेशन रिलेटेड इश्यूज हो जाएगी आपको, आ, लेकिन ज़्यादातर देखा गया है this is a good position, ठीक है। अब डिपेंडिंग ऑन द असेंडेंट क्या होता है क्या होता है, हम जनरल बात कर रहे हैं। अब नेक्स्ट हाउस में जाते हैं, सेकंड लॉर्ड फोर्थ हाउस, एक सेकंड एक सेकंड एक second, second lord fourth house, ठीक है। सेकंड लॉर्ड फोर्थ हाउस में अगर जाता है तो ये अच्छा कॉम्बिनेशन है किसी भी प्रकार के प्रॉपर्टी रिलेटेड मैटर्स में। फोर्थ हाउस में प्रॉपर्टी से बनाता है, मदर के थ्रू आपको काफ़ी, आपकी फैमिली काफ़ी मदर के ऊपर डिपेंडेंट हो सकती है, मदर के थ्रू आपको काफ़ी रिसोर्सेज मिल सकते हैं, ठीक है। मदर या मदर साइड रिलेटिव से प्रॉपर्टी भी मिल सकती है, ठीक है। एग्रीकल्चर फील्ड में आप काफ़ी अच्छा कर सकते हो, लैंड रियल एस्टेट में आप बहुत बढ़िया कर सकते हो, एजुकेशन में आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी यहाँ पे। वेहिकुलर कोई भी आ, मतलब गाड़ी से रिलेटेड कोई भी काम, उसमें आप काफ़ी अच्छा आई मीन रिसोर्सेज इकट्ठा कर सकते हो। इनहेरिटेंस के लिए भी ये काफ़ी हद तक अच्छा पोजीशन है, ठीक है। जैसे मैंने बताया मदर साइड रिलेटिव से या मदर से।
यहाँ पे ये जो है ना फोर्थ हाउस जो है वो हम कैंसर साइन के साथ रिलेट करते हैं। तो हम देखेंगे क्या फैमिली में एक इमोशनल एटमॉस्फेयर, एक इमोशनल कनेक्ट बहुत ज़्यादा हो सकता है, ठीक है। केयरिंग नर्चरिंग एक टाइप ऑफ एटमॉस्फेयर हो सकता है और आ, अच्छा एटमॉस्फेयर हो सकता है घर का। तो नेटिव भी जो जिसके भी प्लेसमेंट होगा वो भी काफ़ी नरम दिल हो सकता है, सच बोलने वाला इंसान हो सकता है। और यहाँ पे जॉइंट फैमिली होने के चांसेस भी काफ़ी अच्छे रहते हैं, और अगर नहीं है तो जॉइंट फैमिली में रहना यहाँ पे अच्छा रहता है, ठीक है, क्योंकि एटमॉस्फेयर काफ़ी केयरिंग और नर्चरिंग और लविंग हो सकता है। अब आते हैं हम second house lord in the fifth house. Second house lord in the fifth house अगर हम देखें तो यहाँ पे ये बच्चों का हाउस है, एजुकेशन का हाउस है, इंटेलिजेंस का हाउस है, ये स्पेकुलेशन का हाउस है, स्पोर्ट्स का हाउस है। तो यहाँ पे इन सब चीज़ों से रिलेटेड कामों से आप काफ़ी अच्छा रिसोर्सेज कलेक्ट कर सकते हैं। अच्छा वेल्थ दिखाता है ये, एजुकेशन में आप काफ़ी अच्छे होते हो। सेकंड हाउस भी एजुकेशन के साथ रिलेटेड है, तो एजुकेशन वाइज, इंटेलिजेंस वाइज आप काफ़ी अच्छे हो सकते हो। आपके परिवार में इंटेलिजेंट लोगों की कमी कोई नहीं होगी, पढ़े लिखे लोग ज़्यादा हो सकते हैं, एजुकेटेड लोग बहुत हो सकते हैं आपके परिवार में, ठीक है। एजुकेशन के प्रति आपके परिवार का झुकाव बहुत ज़्यादा हो सकता है, बिकॉज फिफ्थ हाउस एजुकेशन को बहुत महत्व दे सकते हैं, तो वो भी एक बहुत बढ़िया चीज़ है। बच्चों के प्रति आपके परिवार के लोगों में, अपने परिवार में काफ़ी झुकाव हो सकता है, क्योंकि फिफ्थ हाउस बच्चों का होता है, ठीक है। आ, तो ज़्यादातर आप देखोगे कि एक एटमॉस्फेयर में बच्चों का बच्चों के प्रति लगाव या बच्चों का प्रेजेंस बहुत अच्छा रहता है, ठीक है, ऐसे जब भी पोजीशन हो किसी के चार्ट में। यहाँ पे जो रिसोर्सेज हैं, जो फैमिली स्ट्रेंथन हो जाती है आपके फर्स्ट चाइल्ड के बर्थ के बाद, क्योंकि ये आपके फर्स्ट चाइल्ड के हाउस है, तो वहाँ से भी आपको काफ़ी अच्छे रिसोर्स डेवलपमेंट या strength, family strength, family bonding काफ़ी इंक्रीज़ हो जाती है, specially after the birth of your first child, ठीक है। ये देख सकते हैं हम, अच्छा पोजीशन है। और अब बढ़ते हैं आगे सेकंड लॉर्ड सिक्स हाउस में। सेकंड लॉर्ड सिक्स हाउस में अगर जाता है तो हम आ, क्या देख सकते हैं, सिक्स हाउस में अगर जा रहा है तो सिक्स हाउस हमारे डिजीजेस का है, डेट्स का है, सिक्स हाउस हमारे कोलीग्स का है, जॉब रिलेटेड मैटर्स का है, सिक्स हाउस हमारे कज़न्स का है, ठीक है, तो कम्पिटिटिवनेस का है। तो आप जितने कम्पिटिटिव होते जाओगे आ, उतना आपके रिसोर्सेज अच्छे बनेंगे, ठीक है, इकट्ठा कर पाओगे आप। बट ये सेकंड लॉर्ड फैमिली का लॉर्ड सिक्स हाउस में जा रहा है तो डिस्प्यूट्स क्रिएट कर देता है, एनिमिटी क्रिएट कर सकता है फैमिली रिलेशनशिप्स में, डिजीज़ प्रोन हो सकते हो, आपके फैमिली में काफ़ी डिजीज़ प्रोन लोग हो, आई मीन पीपल हो सकते हैं, तो डिजीज्ड एक एटमॉस्फेयर रह सकता है, तो वो एक, या आपस में फैमिली के लोग काफ़ी भिड़ते होंगे, ठीक है, क्योंकि कॉन्फ्लिक्ट्स का भी एक बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट्स क्रिएट कर सकता है ये। बाकी आप जितने कॉम्पिटिटिव हो गए, ये अपने से पंचम में गया है, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, तो जितने आप कॉम्पिटिटिव हो गए उतना आप फैमिली स्ट्रेंथन करोगे, और जितना आप सर्विस ओरिएंटेड हो गए रादर अपने फैमिली के प्रति, उतना आप डिस्प्यूट्स को अवॉइड करोगे अपने इसमें, ठीक है। आप कॉम्पिटिटिव होते हो, डिबेटर आप काफ़ी अच्छा होते हो, एक्सप्रेशंस आपका जो बात करने का तरीका है ना, कई बार क्योंकि सेकंड हाउस वॉइस क्वालिटी को बताता है तो उससे कॉन्फ्लिक्ट्स भी क्रिएट हो सकते हैं और आपके रिलेटिव्स के साथ आपका रिश्ता ख़राब हो सकता है ड्यू टू दिस, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि आप सेकंड लॉर्ड सेवेंथ हाउस में अगर आ जाए, सेकंड लॉर्ड अगर सेवेंथ हाउस में आ जाता है तो हम देखते हैं कि ये स्पाउस का हाउस है, ये फॉरेन कंट्री ट्रैवल का हाउस, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल का हाउस है, गेन्स फ्रॉम लॉन्ग डिस्टेंस का हाउस है, फॉरेन कंट्री से जो गेन्स मिलते हैं हमारे, ठीक है। This is a business related house, foreign countries travelling का हाउस है ये, और बिजनेस पार्टनर, लाइफ पार्टनर का हाउस है। तो जब भी सेकंड लॉर्ड सेवेंथ हाउस में आता है तो ये आपका जो फैमिली जो स्ट्रेंथ होता है, वेल्थ जो है वो सेवेंथ हाउस के थ्रू काफ़ी अच्छा आता है, आपकी वाइफ के थ्रू काफ़ी अच्छा आ सकता है। बिजनेस पार्टनरशिप्स में आप काफ़ी ध्यान दे सकते हो, फैमिली बिजनेस हो सकता है आपका, ठीक है। तो फैमिली बिजनेस के थ्रू आपके रिसोर्सेज, फैमिली जो रिसोर्सेज है वो काफ़ी अच्छी हो सकती है। आप फॉरेन कंट्रीज़ के थ्रू आप काफ़ी अच्छा गेन्स इकट्ठा कर सकते हो। फॉरेन ट्रैवलिंग, फैमिली टूरिंग से आप काफ़ी अच्छा एक बॉन्डिंग क्रिएट कर सकते हो फैमिली में। अगर साथ में मिलकर बिजनेस करो तो बहुत बढ़िया। पार्टनर के साथ भी अगर आप बिजनेस करो और वेल्थ रिलेटेड मैटर्स को डिस्कस करो तो अच्छा है। लेकिन ये अपने से सिक्स्थ गया है तो थोड़े से इश्यूज़ थोड़ा से क्रिएट कर देता है ये, बट आप इसको ओवरकम कर सकते हो थ्रू योर दिमाग, बुद्धि, और जितना हो सके आप स्किल्स जो है सेवेंथ हाउस रिलेटेड वो डेवलप करने की ज़रूरत है। बिजनेस मैनेजमेंट पढ़िए, बिजनेस मैनेजमेंट किताबें पढ़िए, किस तरीके से अपने स्किल्स को, अपने बिजनेस को आगे बढ़ा के लेके जाना है, फैमिली बिजनेस को किस प्रकार से अच्छा बना के रखना है, उसके प्रति जितना आप एफर्ट डालोगे उतना आपके लिए अच्छा होगा, उतना आपका जो फैमिली एटमॉस्फेयर है उतना अच्छा रहेगा, क्योंकि जब काम अच्छा चलता है तो सब कुछ अच्छा रहता है, ठीक है। अब हम चलते हैं second lord in eighth house. Second lord अपने से सप्तम में आ गया है, एट्थ हाउस में आ गया है, तो खुद को भी ये दृष्टि देगा, ठीक है। एट्थ हाउस में बैठ के दिस विल बी एस्पेक्टिंग मतलब अपने ही ओन हाउस को, ठीक है। तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पे एट्थ हाउस जो है वो इनहेरिटेंस का हाउस है, अचानक धन का प्राप्ति का हाउस है, तो इनहेरिटेंस आपको काफ़ी अच्छी मिल सकती है फैमिली के थ्रू। एट्थ हाउस इन लॉज का हाउस है, तो इन लॉज के थ्रू आपको काफ़ी वेल्थ मिल सकती है, ठीक है। लॉटरी मिलने के चांसेस बन जाते हैं यहाँ पे। सीक्रेटिव वे में धन आना, टैक्सेशन के थ्रू धन आना, आ, आपका और क्या बोलते हैं इसको, ऑकल्ट साइंस के थ्रू धन आना, इन सब चीज़ों से आप धन कमा सकते हो और अपनी रिसोर्सेज बढ़ा सकते हो। बट सेकंड हाउस का लॉर्ड एट्थ हाउस में गया गया है तो फैमिली में थोड़े डिस्प्यूट्स और थोड़े से अचानक से बहुत कुछ उल्टा सीधा हो जाना, ये होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हाई होते हैं। फॉरेन के थ्रू भी आप काफ़ी धन कमा सकते हो, ठीक है। थोड़ा सा आप क्योंकि सेकंड हाउस वॉइस का है तो थोड़ा सा शाई हो सकते हो, बोलचाल में आप खुलकर बोलना नहीं पसंद करते हो। गंभीर और इंटेंस आवाज़ आपकी हो सकती है, काफ़ी मैग्नेटिक वॉइस क्वालिटी आप में हो सकती है, आप कम बोलना पसंद कर सकते हो, ठीक है।
अगर शाई हो तो पब्लिक शाइनेस को ओवरकम करने के लिए आप जितनी प्रैक्टिसेस कर सको करो। ज़्यादा अपनी चीज़ों को फैमिली के बारे में रिवील मत करो तो ज़्यादा सही है। फैमिली रिलेटेड सीक्रेटिंग सीक्रेटिव डीलिंग्स हो सकती है, बहुत सारे सीक्रेट्स हो सकते हैं फैमिली रिलेटेड, क्योंकि फैमिली में क्रॉनिक इश्यूज़ हो सकते हैं, बिकॉज एट्थ हाउस यहाँ पे है, एट्थ हाउस क्रॉनिक इश्यूज़ को दिखाता है। सो, अगर ऐसा कुछ भी अनफॉर्चुनेट है तो मैं कहूँगा कि आप अपना इंटरेस्ट पढ़ाई लिखाई रिसर्च में लगाइए, occult I mean occult science I mean astrology पढ़िए, आपके लिए बहुत सही रहेगा, ठीक है। क्योंकि सेकंड लॉर्ड एट्थ हाउस में है तो ये आपको एक आपके वॉइस में एक ऐसी पावर देता है कि आप कुछ भी बोलोगे ऑकल्ट रिलेटेड मैटर्स में वो सच होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, तो ठीक है, प्रेडिक्टिंग एबिलिटी दे देता है इसमें, उसके थ्रू आप कमा भी सकते हो, ठीक है। अब जाते हैं हम सेकेंड लॉर्ड नाइन्थ हाउस में। सेकंड लॉर्ड नाइन्थ हाउस में अगर जाता है, नाइन्थ हाउस हमारे लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल का, रिलीजन का है, गुरुज़ का है हमारे, ठीक है, फादर से भी रिलेट करते हैं। तो आपके फैमिली में जो एटमॉस्फेयर हो काफ़ी रिलीजियस हो सकता है, एक अच्छा फैमिली हो सकती है आपकी, वेल्थ भी अच्छा हो सकता है, नोबल फैमिली के हिसाब से काफ़ी जाने जा सकते हो आप सोसाइटी में, ठीक है। आप फैमिली में फादर की वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है यहाँ पे, और <clears throat> टीचर्स के साथ अगर आप अच्छे रिश्ते बना के रखो, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल्स करके अगर आपको कोई ऐसा काम हो जहाँ पे काफ़ी ट्रैवलिंग करना पड़े लॉन्ग डिस्टेंस पे, तो वहाँ से आप काफ़ी धन कमा सकते हो। या फैमिली के साथ अगर लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल करोगे तो काफ़ी अच्छा एक बॉन्डिंग क्रिएट हो जाती है यहाँ पे। और नॉलेज और टीचिंग जितना आप बांटोगे उतना आप अपना अच्छा रिसोर्स, इवन जो फैमिली में एटमॉस्फेयर होगा ना वो काफ़ी टीचर्स से भरा हो सकता है, तो काफ़ी टीचर्स हो सकते हैं आपके फैमिली में, गुरु टाइप ऑफ पर्सनैलिटी काफ़ी हो सकती है यहाँ पे। और मोरल वैल्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है आपके फैमिली के लिए, तो मोरल वैल्यूज़ काफ़ी हाई हो सकती है। और बिल्कुल स्ट्रिक्टली एक रिलीजियस चीज़ें मेंटेन करना घर में, कोई भी रिलीजन के हो, हो आप हिंदू हो, मुसलमान हो, क्रिश्चियन हो, स्ट्रिक्टली रिलीजियस टेंडेंसीज़ को दिखाता है फैमिली एटमॉस्फेयर में। रिलीजन को बहुत ज़्यादा महत्व दिया जाता है, ठीक है। तो पूजा ये सब होती रहती है आपके घर में, ये हम देख सकते हैं। इस second house placement in the second lord placement in the ninth house, ठीक है। अब हम जाते हैं second lord placement in the tenth house. Tenth house में अगर जाती है तो टेंथ हाउस हमारे स्टेटस का है, टेंथ हाउस हमारे करियर करियर एम्बिशन का है, टेंथ हाउस हमारे अगेन फादर से रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। और टेंथ हाउस हमारे um, से जो भी है मतलब रिलेटेड टू एक पब्लिक फिगर होने के लिए भी टेंथ हाउस बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। लीडरशिप का हाउस भी टेंथ हाउस हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि सेकंड लॉर्ड जो है वो आपको वेल्थ दिला सकता है, थ्रू खान पान के थ्रू दिला सकता है। ये आपको कॉमर्स रिलेटेड फील्ड में काफ़ी आप अच्छा कर सकते हो। आप अपने वॉइस के लिए बहुत ज़्यादा फेमस हो सकते हो, सेकंड लॉर्ड है, ठीक है। तो एज अ सिंगर आप बहुत बढ़िया, बहुत फेम अर्जित कर सकते हो। आप किसी भी प्रकार की अगेन अगर आप अपने वॉइस को यूज़ करके कोई भी काम करते हो तो उससे आपको काफ़ी रिकग्निशन मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। एडमिनिस्ट्रेशन फील्ड में आप काफ़ी अच्छा कर सकते हो। आप, आपके फैमिली में जो एटमॉस्फेयर होगा ना, टेंथ टेंथ हाउस जो है वो कैप्रिकॉन के साथ रिलेट करते हैं। तो हम देखते हैं कि कैप्रिकॉन जो है वो बहुत ही स्ट्रिक्ट साइन है। तो आपका जो फैमिली में एटमॉस्फेयर होगा ना वो काफ़ी हद तक एक बहुत ही स्ट्रिक्ट एटमॉस्फेयर हो सकता है। एक बहुत ही करियर ओरिएंटेड लोगों से सराउंडेड हो सकते हो आप फैमिली में। तो करियर को बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है, सोशल स्टेटस को भी बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है। उसके लिए हर कोई आपके घर में बहुत सीरियस और मेहनती मेहनत करने वाला हो सकता है। एक जनरल एटमॉस्फेयर ऐसे आप देख सकते हो। बहुत ज़्यादा एम्बिशियस फैमिली से आप बिलोंग कर सकते हो, ठीक है। इसलिए बहुत बड़े बड़े ओहदों पे बैठे हो सकते हैं आपके फैमिली के जो लोग होंगे। आप खुद भी एक अच्छा ओहदा प्राप्त कर सकते हो, ठीक है। अब सेकंड लॉर्ड 11th हाउस में आता है। सेकंड लॉर्ड 11th हाउस में आ गया। 11th हाउस हमारा नेटवर्किंग का है, 11th हाउस हमारे इनकम का है, फ्रॉम द प्रोफेशन टेंथ से सेकंड है, ठीक है। तो 11th हाउस हमारे ह्यूमैनिटेरियन टेंडेंसीज को बताता है। तो सेकंड हाउस लॉर्ड अगर 11th हाउस में बैठ गया तो आपका जो फैमिली एटमॉस्फेयर होगा काफ़ी ह्यूमैनिटेरियन होगा। तो ह्यूमैनिटेरियन लोग आपके घर में हो सकते हैं बहुत ज़्यादा, ठीक है। उनको दूसरों के लिए करना, ह्यूमैनिटेरियन एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करना काफ़ी अच्छा लग सकता है। आप <clears throat> डिज़ायर का भी हाउस है ये, तो डिज़ायर फुलफिलमेंट आपकी फैमिली के थ्रू हो सकती है, ठीक है। और आप यहाँ पे क्योंकि सेकंड हाउस बैंकिंग से भी हम रिलेट करते हैं और इनकम को दिखा रहा है 11th हाउस, तो बैंकिंग जॉब से आप काफ़ी अच्छा कमा सकते हो, ठीक है। आप एज अ ट्रेडर या कहीं पे भी आप लेंडिंग करते हो, ठीक है, देना कहीं पैसा, तो उसमें भी आप काफ़ी अच्छा कर सकते हो। आप फूड रिलेटेड बिजनेस में काफ़ी अच्छे गेन्स प्राप्त कर सकते हो। ह्यूमैनिटेरियन एक्टिविटीज़ में आप काफ़ी you know socially popular हो सकते हो, सोशल कनेक्शंस आप अपने बढ़ा सकते हो। आप की यहाँ पे क्योंकि सेकंड हाउस भी हम मैरिज के साथ देखते हैं, 11th हाउस भी हम मैरिज के साथ बहुत इंपॉर्टेंट हाउस मानते हैं, तो मैरिटल लाइफ भी आप काफ़ी अच्छी एक्सपेक्ट कर सकते हो विद दिस। कई बार ये नेगेटिवली काम करे तो आपको सेल्फिश भी ये काफ़ी बना सकता है, तो सेल्फ सेंटर्ड टेंडेंसीज को आपको नहीं आ, मतलब बढ़ाना है, क्योंकि ह्यूमैनिटेरियन हाउस है, ह्यूमैनिटेरियन एक्टिविटीज़ में आपको शामिल ज़रूर होना है, जिससे आपकी फैमिली को प्रोटेक्शन मिलती रहे और फैमिली बॉन्डिंग अच्छी बने। आप सेकंड हाउस वॉइस का भी है तो वॉइस के थ्रू भी आप यहाँ पे भी काफ़ी गेन कर सकते हो, अपनी आवाज़ के थ्रू आप काफ़ी इनकम भी कर सकते हो, ठीक है। प्रोफेशनल इनकम आपकी आवाज़ के थ्रू भी आप कर सकते हो। तो एनी फील्ड जहाँ पे आप आवाज़ की यूज़ करना होता है, वॉइस क्वालिटी का यूज़ करना होता है, वो यहाँ पे आप कर सकते हो। और ओवरऑल फैमिली वेल्थ और रिसोर्सेज आपको काफ़ी गेन मिल सकते हैं, ठीक है। अब हम जाते हैं Second lord in the twelfth house of expenses, of bed pleasure, of dreams, of और क्या बोलें और हॉस्पिटलाइजेशन का हो गया, ठीक है, चैरिटी का हो गया जो हम देते हैं, पाइसेस के साथ रिलेट हो गया ये वाला ट्वेल्थ हाउस। तो हम देखते हैं यहाँ पे आप जो वेल्थ, फैमिली का कनेक्शन फॉरेन रिलेटेड मैटर्स पे काफ़ी होगा, ठीक है। आप यहाँ पे थोड़ा सा अपने से वैसे इलेवेंथ में जा रहा है, हम देख सकते हैं सेकंड से ट्वेल्थ हाउस इलेवेंथ में, तो इन्वेस्टमेंट प्लानिंग या इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में अगर आप जाते हो तो काफ़ी अच्छा धन कमा सकते हो। आपको वैसे भी अपने जो आपका जो एटमॉस्फेयर होगा ना फैमिली का, वो काफ़ी इन्वेस्टमेंट ओरिएंटेड होगा और आप अगर इन्वेस्टमेंट को अच्छी तरह प्लान करके करो तो यहाँ से आप काफ़ी अच्छा गेन्स ले सकते हो, ठीक है। बट प्लानिंग ज़रूरी होगी यहाँ पे। या आपको थोड़ा सा स्पिरिचुअल बना सकता है फैमिली एटमॉस्फेयर, काफ़ी मेडिटेटिव काइंड ऑफ एटमॉस्फेयर हो सकता है, थोड़ा सेक्लूडेड हो सकता है फैमिली एटमॉस्फेयर, फैमिली को थोड़ा सा अलग थलग रहना पसंद हो सकता है सोसाइटी से, या ड्यू टू अनफॉर्चुनेट सर्कमस्टेंसेस आप देख सकते हो कि फैमिली को थोड़ा अलग होना पड़ गया है, तो ट्वेल्थ हाउस आइसोलेशन का भी है, ठीक है। बट अदरवाइज़ ये क्योंकि सेकंड से इलेवेंथ हाउस हो जा रहा है तो गेन्स भी मिलेंगे अगर अच्छी तरह प्लान करोगे। फॉरेन रिलेटेड मैटर्स में आप काफ़ी अच्छा कर सकते हो, ठीक है। आप का घर का एटमॉस्फेयर में काफ़ी खर्चीले लोग होंगे जो बहुत खर्चा करना पसंद करते होंगे, ठीक है। रेस्पेक्ट आपको बाहर के कंट्रीज़ में अच्छी मिल सकती है और आ, जितना आप दूर रहोगे उतना आपके फैमिली के साथ उतना अच्छा अपने बर्थ प्लेस से। और यहाँ पे सेकंड हाउस में आपके फैमिली में काफ़ी हॉस्पिटल में काम करने वाले लोग हो सकते हैं, या किसी भी मेडिटेटिव योगा करने वाले घर में ऐसे हो सकते हैं, काफ़ी लोग योगा में इंटरेस्टेड हो, ठीक है। तो इस प्रकार की ट्वेल्थ हाउस एक्टिविटीज़ में काफ़ी इंटरेस्टेड होंगे, तो जनरली हम यही देख सकते हैं with second house placement in the twelfth house. तो आशा है ये वीडियो आपको पसंद आया। वीडियो अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन को दबाइए। और धन्यवाद आप लोगों ने इतना टाइम निकाल के ये वीडियो देखा है। और मस्त रहिए, खुश रहिए और जय श्री कृष्णा, सायोनारा, टाटा बाय बाय। मिलता हूँ मैं अगली वीडियो में।